साइकडों किलोमेटर के सफर में जाने कैसी कैसी दुश्वारियां जहेल कर आई ये मासूम एक पल में सब कुछ भूल गई खिलाओने बिस्किट चॉकलिट मिलते ही मानों इसे दुनिया की सारी खुशियां मिल गई चेहरी पर च्छाई बड़ी से मुस्कान बता रही है कि पिछला सब कुछ भूल कर ये इसी पल के इत्मिनान में मगन है लोगडाउन में रोजगार बंद होने से देश भर में प्रवासी कामगारों के उपर जैसे पहार तूट पड़ा कोई ट्रक से तो कोई रिक्षे ठेले से तो कोई पैदल ही अपने अपने घरों की ओर निकल पड़ा ऐसी ही मुश्किलें जेल कर ये परिवार भी साथ MP UP के बॉर्डर जहासी तक पहुचा लेकिन यहाँ जैसा बरताव हुआ उसकी किसी ने उमीद भी नहीं की थी जहासी में दिली हर्याना महरास्ट्र समेत कई राज्यों से मजदूर आ रहे हैं इन्हें यूपी में आगे या MP में अपने घरों तक पहुचना है लेकिन अब तक ये लोग जिस पुलिस से बर्षते हुए सफर कर रहे थे जहासी में वही इनकी मददगार बन गई दिली से सटे घाजियाबाद में भी प्रवासी मजदूरों के लिए कैम्प बनाया गया है रेजिस्ट्रेशन के जरिये यहां तक पहुचे लोगों को आगे के सफर पर बसों से पहुचाया जाएगा यहां पर अपने तो होंगे जो इनकी मुश्किलों को थोड़ा कम करेंगे और यहां पर गाजियाबाद के राधास्वामी आश्रम में तमाम बसों का बंदोबस्त किया गया है जहां पर अलग अलग रूट के लोगों को वर्कवर्स को भेजा जा रहा है लेकिन मुश्किल यह है कि घर लोटने वालों की तादाद बहुत ज्यादा है इसके आगे सारे इंतजाम छोटे पड़ जाते हैं कई ऐसे लोग हैं जो बिना रेजिस्ट्रेशन के इन कैम्पों और बसों तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन इन्हें नाउमीद होना पड़ता है घाजियाबाद से मौसमे सिंग, दिली से जितेंदर बहादर सिंग और जासी से अमित श्रिवास्तव के साथ